हे एवरीवन, मेरा नाम है अनिल सर और हम आज इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 1.5 के सॉल्यूशन के बारे में। और जिसने भी एक्सरसाइज 1.5 का इंट्रोडक्शन नहीं देखा है वो जा कर के देख सकता है इंट्रोडक्शन को, जिसका, जिस वीडियो का लिंक हम कमेंट सेक्शन में आपको मेंशन कर देंगे। तो इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 1.6 के सॉल्यूशन को कम्प्लीटली कवर करेंगे। तो देखिए, एक्सरसाइज 1.5 का क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने ये लिखा हुआ है। इसके सॉल्यूशन को आपको अच्छे से देखना है जिससे आप सीख जाओ और इससे रिलेटेड या इस टाइप के क्वेश्चन जब कभी भी आए तो आप इनको क्या कर पाओ, बड़े ही आसानी से सॉल्व कर पाओ। तो देखो, हम इसका फर्स्ट वाला पार्ट सॉल्व करके आपको दिखाते हैं कैसे करना है। तो सबसे पहले हमने क्या करा है, हमें दिख रहा है कि 64 की पावर वन अपॉन टू, यानी बेस हमारा क्या है, 64 है और उसका एक्सपोनेंट क्या है, वन अपॉन टू है, है। तो हमें क्या करना है, जो बेस है अपना, उस बेस के प्राइम फैक्टराइजेशन करना शुरू कर देना है इस टाइप के क्वेश्चन के लिए। तो आप क्या करेंगे, इधर लिखेंगे आप 64 और 64 के प्राइम फैक्टराइजेशन लिखेंगे। तो देखिए, जब सबसे पहले हमें छोटा प्राइम नंबर लेना होता है तो हम 2 से करेंगे, 2 से ये 32 आ जाएगा डिवाइड करने पे। अगेन ये 2 से सब डिवाइड होगा तो 2 से इसको करेंगे तो ये 16 आ जाएगा, फिर 2 से इसको करेंगे तो 8 आ जाएगा, फिर उसको 2 से करेंगे तो 4 आ जाएगा, फिर 2 से फैक्टर 2 से इसका करेंगे तो 2 आ जाएगा और 2 से ये 1 टाइम्स। ठीक है, तो हमें इधर से ये पता लग रहा है कि जो 64 है, 64 हमारा किस तरीके से लिखा जा सकता है। 64 हमारा 1 2 3 4 5 6, 2 को 6 बार मल्टीप्लाई कराने पर हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा, हमको मिलेगा 64। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, 64 जो हमारा होगा 1 2 3 4 5 6, 2 की पावर 6, इस तरीके से भी लिखा जा सकता है। अब हमें क्या करना है, हमने 64 के प्राइम फैक्टराइजेशन कुछ इस फॉर्म में ला दिए हैं। अब आप क्या करिए, आप 64 की जगह इस नंबर को आप रखना शुरू कर दीजिए। तो अब यहाँ जब आप इसको पुट करेंगे तो 64 की जगह हम लिखेंगे 2 की पावर 6 एंड उसकी होल पावर वन अपॉन टू। अब आपने क्या सीखा हुआ है, आपने आइडेंटिटी सीखी हुई है कि ए की पावर एम और उसकी होल पावर एन, तो हम उसका मल्टीप्लाई करा देते हैं तो ए की पावर एम इंटू एन आ जाता है। तो उसी आइडेंटिटी का हम यूज़ करके इसको इस तरीके से लिखेंगे, 2 की पावर 6 मल्टीप्लाई वन अपॉन टू। जब आप इसको इससे सॉल्व करेंगे तो 3 आ जाएगा और 2 की पावर 3 टू की पावर थ्री मतलब टू का मल्टीप्लाई थ्री बार करिए, two multiplied by two multiplied by two, तो आपके पास आएगा एट। क्या आ जाएगा बच्चों? एट। तो यहाँ आपका टू की पावर थ्री को सॉल्व करने पे आंसर क्या आएगा? एट आएगा। तो यही हमारा क्या है सॉल्यूशन का, इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। समझ गए होंगे। अब हम क्या करते हैं, अब हम बढ़ते हैं अपने सेकंड पार्ट पे। तो इसमें भी आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले आपको थर्टी टू के प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल लेना है, फिर हम उसको इजीली सॉल्व कर पाएंगे। इसको कैसे करेंगे, इसको आप लिखोगे थर्टी टू की पावर वन अपॉन फाइव। तो इस टाइप के क्वेश्चनों में सबसे पहले आप इनके प्राइम फैक्टराइजेशन से शुरू करेंगे। तो थर्टी टू का जब आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे कुछ इस तरीके से आपके पास आएगा। टू से जब आप इसमें डिवाइड करेंगे तो ये आएगा सिक्सटीन, फिर टू से आप इसमें डिवाइड करेंगे तो आएगा एट, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा फोर, अगेन टू से डिवाइड करने पर टू, एंड अगेन फिर से टू, टू से डिवाइड करने पर वन। तो आप देखिए थर्टी टू जो अब हमारा है वो उसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, two multiplied two multiplied two multiplied two multiplied two, यानी thirty two is equals to two to the power five. तो अभी हमें क्या करना है, इस थर्टी टू की जगह two to the power five का यूज़ कर लेना है। तो यहाँ हम लिखेंगे two to the power five और ब्रैकेट के बाहर जो एक्सपोनेंट है उसका है वन अपॉन फाइव। अगेन हम उसी आइडेंटिटी का यूज़ करेंगे, एम और एन का प्रोडक्ट करा के लिखेंगे। तो आप इसको इस तरीके से लिखेंगे फाइव मल्टीप्लाई वन अपॉन फाइव, और इसको आप ऐसे जब कैंसिल करेंगे तो two to the power one is equal to two. तो इसका आंसर हमारे पास क्या आएगा बच्चों, इसका आंसर ओनली टू आ जाएगा। तो I hope ये क्वेश्चन भी आपको बहुत इजी लगा होगा। इसी तरीके से आपको ये क्वेश्चन भी कर देना है। तो पहले आप इसको पॉज करके सॉल्व करिए, अगर सॉल्व नहीं होता है तो फिर आप इसको वीडियो में देखिए, ठीक है। तो हम इसको सॉल्व करके दिखा देते हैं। इधर हमें क्या दिया गया है, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी फाइव की होल पावर वन अपॉन थ्री कुछ इस तरीके से लिख करके दिया है। तो आप अभी तक तो सीख ही गए होंगे कि सर हम सबसे पहले वन ट्वेंटी फाइव के प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे। तो यहाँ लिख लीजिए वन ट्वेंटी फाइव और इधर इसके प्राइम फैक्टराइजेशन करना शुरू कर दीजिए। तो ये नंबर हमारा सबसे पहले फाइव से डिवाइड होगा, तो आप इसको लिखेंगे फाइव टू ज़ार टेन और फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव। अगेन अब तो आपको दिख ही रहा होगा सर ये फाइव से कट जाएगा, फाइव से ये फाइव टाइम्स और ये फाइव से वन टाइम्स, ठीक है। तो इधर से आपको ये ऑब्जर्व हुआ कि सर 125 के जो प्राइम फैक्टराइजेशन है वो 5 मल्टीप्लाइड 5 मल्टीप्लाइड बाय 5 है, यानी हम 125 को सर 5 की पावर 3 लिख सकते हैं। बिल्कुल सर। अब 125 की जगह आप क्या करिए, 5 टू दी पावर 3 और उसकी होल पावर जो है उसको लिख दीजिए वन अपॉन थ्री। क्लियर है यहाँ तक? अगेन वही आइडेंटिटी लगेगी, a to the power m into n, तो आ जाएगा आपके पास ए की पावर एम एन। तो यहाँ ए है 5 और एम है 3 और एन है वन अपॉन थ्री। जब आप इसको इससे कैंसिल करेंगे तो आपको सिर्फ बचेगा 5 की पावर 1, जो कि इक्वल होता है 5 के। आंसर आ गया। ठीक है ना बच्चों? तो आई होप पहला क्वेश्चन तो आपको बहुत इजी लगा होगा, आप इसको नोट कर लीजिए। हम अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। तो इस वाले क्वेश्चन को भी हम, जैसे हमने फर्स्ट वाले क्वेश्चन को किया, ठीक उसी तरह हम लॉज ऑफ एक्सपोनेंट का यूज़ करके फटाफट इसको भी सॉल्व करके आपको दिखाने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले पार्ट में हमें क्या बोला गया है, 9 जो कि हमारा बेस है और उसका एक्सपोनेंट थ्री अपॉन टू गिवन है। तो इसको हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आप देखिए 9 जो बेस है, बेस के हमें क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन करना है। प्राइम फैक्टराइजेशन जब हम करेंगे उसके बाद हम एक्सपोनेंट से कुछ सॉल्यूशन करा सकते हैं। तो सबसे पहले 9 का आप प्राइम फैक्टराइजेशन करिएगा। तो 9 का प्राइम फैक्टराइजेशन बहुत ईजी है बच्चों, तो आप कैसे करेंगे देख लीजिए। डिवाइड करने वाला जो प्राइम नंबर है वो आपके पास है 3, जो कि इसको डिवाइड करेगा 3 टाइम्स, और 3 मल्टीप्लाइड 3, और इसको हम सर ऐसे भी लिख सकते हैं 3 की पावर 2। ठीक है ना बच्चों? तो आइए इस 9 को हम इसमें बदल लिया है, इधर हम लिखेंगे 3 की पावर 2 और यहाँ हमारे गिवन है थ्री अपॉन टू। तो यहाँ देखिए, यहाँ हमें आइडेंटिटी यूज़ वही हो रही है जो हम पहले भी पढ़ के आए हैं। इधर हमें आइडेंटिटी यूज़ करने को बोला गया है a to the power m की power n is equal to a to the power m n. तो यहाँ आप उसी आइडेंटिटी का यूज़ करिए और फटाफट से इसका सॉल्यूशन कर डालिए। तो देखिए ये रहा 3, एम की वैल्यू है 2 और एन की वैल्यू है थ्री अपॉन टू। तो इस 2 से ये 2 कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा 3 टू दी पावर 3, तो आपके पास आएगा 27। तो आपका आंसर क्या आएगा बच्चों, आंसर आएगा आपका 27। अब हम देखते हैं इसके सेकंड वाले पार्ट को। सेकंड वाले पार्ट में आपको क्या करना है, सेकंड वाले पार्ट में आपको 32 की पावर टू अपॉन फाइव गिवन है।
तो देखिए 32 जो है ना, इसके आपको सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन करना है, फिर हम इसके एक्सपोनेंट के साथ जो भी कैलकुलेशन कर सकते हैं वो आपको करके दिखाएंगे। लेकिन 32 जो है हम इसके प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं करेंगे। इससे पहले जो हमने क्वेश्चन किया है नंबर 1, उसमें 32 के प्राइम फैक्टराइजेशन करके आपको दिखाए थे, तो हम वहीं से इसको ले रहे हैं। जिसको भी 32 के प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं आ रहा है वो क्या कर सकता है, फर्स्ट वाले क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख सकता है। तो 32 को हम डायरेक्ट लिखेंगे, 32 is equal to 2 to the power 5। तो इसको हम ऐसे लिख देंगे 2 टू दी पावर 5 की होल पावर 2 अपॉन 5। अगेन इधर हम क्या कर रहे हैं, इस वाली आइडेंटिटी का यूज करेंगे, तो a to the power m into n, a to the power m n. तो यहाँ लिखेंगे आप 2, एम की जगह लिखेंगे 5 और एन की जगह लिखेंगे 2 अपॉन 5। क्लियर है? 5 से 5 को कैंसिल करिएगा तो यू विल गेट 2 का स्क्वायर, और 2 का मल्टीप्लाई जब आप 2 से करेंगे तो आपको आंसर आ जाएगा 4। कर दिया, बहुत ही आसानी से आपके सामने लिख करके दिखा दिया, जो कि आपको भी बहुत इजीली समझ में आ गया होगा। तो अब देखते हैं अब अपने थर्ड वाले पार्ट को। थर्ड वाले पार्ट में बोला गया 16 टू दी पावर 3 अपॉन 4, इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले इधर 16, 16 की पावर 3 अपॉन 4, तो फटाफट आप क्या करिए, 16 के प्राइम फैक्टराइजेशन निकालिए। तो ये लिखा 16 और ये हमने शुरू करा इसका प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना।
तो सर ये 2 से डिवाइड होगा 8 टाइम्स, 8 2 से डिवाइड होगा 4 टाइम्स, ये 2 से डिवाइड होगा 2 टाइम्स, ये 2 से डिवाइड होगा 1 टाइम्स। ठीक है, तो यहाँ से आपको ये तो क्लियर हो गया
कि सर 16 जो है ना, 16 is equal to 2 multiplied 2 multiplied 2 multiplied 2, यानी 16 इज इक्वल टू 2 टू दी पावर 4। क्या है सर, 16 को हम 2 टू दी पावर 4 के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो इस वाली 16 की जगह हम क्या करेंगे, तुरंत 2 अपॉन 2 टू दी पावर 4 से रिप्लेस कराने वाले हैं। तो देखिए 2 to the power 4 whole power 3 upon 4। Again यही आइडेंटिटी का यूज इधर भी करा लेते हैं। तो इधर हम लिखेंगे 2 टू दी पावर 4, 4 है हमारा m और n है हमारा 3 अपॉन 4। से 4 क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो अब हमारे पास होगा 2 टू दी पावर 3। 2 टू दी पावर 3 का मीनिंग है 2 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई 2। तो यहाँ हम इसको लिख देते हैं 8। इस क्वेश्चन का भी बच्चों आपने देखा आंसर कितने ईजिली निकल आया है। अब हम अपने इस पार्ट को सॉल्व करते हैं।
वन ट्वेंटी फाइव की whole power minus one upon three. तो सबसे पहले तो देखिए बच्चों, ये जो माइनस क्वेश्चन में है, आप ये मत सोचिएगा सर ये कहीं बुक का मिसप्रिंट या किसी गलत तो नहीं लग गया, ये हमारा क्या है, क्वेश्चन में ही है, ठीक है ना। तो इसको कैसे सॉल्व करना है सर, सबसे पहले हम वन ट्वेंटी फाइव के क्या करेंगे, प्राइम, प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो प्राइम फैक्टराइजेशन 125 के हमने अभी अपने फर्स्ट वाले क्वेश्चन में करा था, तो हम इधर से प्राइम फैक्टराइजेशन इसका डायरेक्ट लिखने वाले हैं, ठीक है ना, जो क्वेश्चन फर्स्ट में यूज़ किया था। तो 125 के जब आप प्राइम फैक्टराइजेशन देखोगे, निकालोगे, तो आपको मिलेगा 5 की पावर 3। तो तुरंत ही हम 125 को 5 की पावर 3 से रिप्लेस करा रहे हैं। तो यहाँ हम लिखेंगे 5 टू दी पावर 3 और ये जो होल पावर है माइनस वन अपॉन थ्री। अब यहाँ हमारे पास आइडेंटिटी लगेगी a to the power m into n की, ठीक है ना। तो ए है 5, एम है 3, एन है माइनस वन अपॉन थ्री। थ्री से थ्री हमारा कैंसिल हो जाएगा, आपको देखने को मिलेगा 5 की पावर माइनस वन। अब क्या करें सर हम, तो यहाँ एक छोटी सी आइडेंटिटी और लगेगी जो हमने इसके इंट्रोडक्शन में आपको सिखाई है, आपने देखा है तो आप ज़रूर समझ जाएंगे। तो यहाँ आइडेंटिटी लगेगी, यहाँ आइडेंटिटी लगेगी हमारी a to the power minus n की, यानी हम उसको लिखते थे one upon a to the power n के बराबर। तो ए की पावर माइनस एन यानी माइनस वन है, तो आप उसको लिखेंगे वन अपॉन फाइव की पावर वन। इस आइडेंटिटी से ये वन, ए की वैल्यू फाइव और एन की वैल्यू अब हो जाएगी प्लस वन, तो फाइव की पावर वन मतलब फाइव ही रहेगा। तो फाइनल आंसर हमारा क्या आ जाएगा, वन अपॉन फाइव, और ये हमारा इस पार्ट का क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है ना बच्चों। तो क्वेश्चन सेकंड भी आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा, तो आप क्या कर लीजिएगा, इसको बहुत अच्छे से नोट कर लीजिएगा। तो देखिए बच्चों, ये हमारी एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन को आप देखेंगे, इधर लिखा है बेस है टू और उसका एक्सपोनेंट है टू अपॉन थ्री, यहाँ बेस है टू और उसका एक्सपोनेंट है वन अपॉन फाइव, और ये जो डॉट देख रहे हैं आप, इस डॉट को आप कहेंगे प्रोडक्ट मल्टीप्लाई, जी ना, मल्टीप्लाई कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ हमें कुछ नई आइडेंटिटी लगानी पड़ेंगी जो कि आपने पहले से पढ़ रखी हैं। तो देखिए उन आइडेंटिटी का यूज़ कैसे करते हैं, तो नोट डाउन करेंगे। Two upon three multiply एक्सपोनेंट वन अपॉन इसका है फाइव। अब यहाँ देखिए, यहाँ कौन सी आइडेंटिटी यूज़ हो रही है, पहले हम वो मेंशन कर देते हैं। यहाँ आइडेंटिटी लग रही है a to the power m multiply by a to the power n is equal to a to the power m plus n के बराबर है, ठीक है ना। तो इस आइडेंटिटी का यूज़ करके आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। तो देख लीजिए कैसे हम इसको करने वाले हैं। तो यहाँ हमारा बेस कितना है, टू, तो ऐसे लिख देंगे। एम की वैल्यू है two upon three plus n की वैल्यू है वन अपॉन फाइव। अब आप देखिए यहाँ एक छोटी सी फ्रैक्शन सॉल्व करने को आ गई है, जो कि आपने अपने प्रीवियस ईयर में बहुत अच्छे से सीखी होगी, लेकिन फिर भी यहाँ सिखा देते हैं। देखिए इसका डिनोमिनेटर है थ्री और इसका डिनोमिनेटर है फाइव। <clears throat> जब आप इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो आपको मिलेगा फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ फिफ्टीन बनाने के लिए आप इस फ्रैक्शन में फाइव से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कराएंगे, और इधर फिफ्टीन बनाने के लिए आप वन अपॉन फाइव में थ्री से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कराएंगे। गॉट इट, यहाँ तक क्लियर हो रहा है। कहेंगे टू और उसके एक्सपोनेंट में टू फाइव ज़ार टेन और ये आएगा फिफ्टीन, ये थ्री वन ज़ार थ्री और ये आएगा फिफ्टीन। अब यहाँ हमारे डिनोमिनेटर सेम हो चुके हैं, यानी एलसीएम भी हमारा क्या आएगा, सेम ही आ जाएगा। तो आप यहाँ लिखिएगा टू की पावर एलसीएम फिफ्टीन आएगा, टेन और प्लस थ्री, टेन प्लस थ्री यानी टू की पावर थर्टीन अपॉन फिफ्टीन। ये हमारा क्या हो जाएगा, इस वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है ना बच्चों। अब हम अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड के सेकंड पार्ट को सॉल्व कैसे करेंगे ये सीखते हैं। बोला गया है वन अपॉन थ्री की पावर थ्री और होल पावर सेवन, इसको आपको सॉल्व करना है। तो इसको आप अभी हम क्या करेंगे, सिर्फ इसके अंदर एक आइडेंटिटी का यूज करेंगे इस क्वांटिटी पे, और सेवन को बाहर ही रहने देंगे। तो इस क्वांटिटी के लिए आइडेंटिटी हमने सीखी है कि sir one upon a to the power n is equal to a to the power minus n, ये वाली आइडेंटिटी हम सीख करके आए हैं इसी के इंट्रोडक्शन वीडियो में। तो यहाँ हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम इधर वन अपॉन थ्री की पावर थ्री को लिख सकते हैं थ्री की पावर माइनस थ्री, और सेवन से हमने पहले ही कहा था कुछ नहीं कहेंगे, एज इट इज़ लिख देंगे। लेकिन अब हमारे पास यहाँ एक आइडेंटिटी लगेगी ए की पावर एम इंटू एन, तो आप इसको ऐसे लिखेंगे थ्री minus three into seven is equal to three की पावर माइनस ट्वेंटी वन। तो ये हमारा क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आपके लिए हम इधर आइडेंटिटी मेंशन भी कर देते हैं, यहाँ लगाया, लगा दिया ए की पावर एम की whole power n is equal to a to the power m n. तो इस वाले केस में हमने ये आइडेंटिटी लगाई और इस वाले के लिए ये आइडेंटिटी लगाई और ये हमारा आंसर आ चुका। पार्ट थर्ड को कैसे सॉल्व करेंगे आप देख लीजिए। ये तो करा हमें अपने क्वेश्चन को नोट डाउन। अब आपको इधर ये देखना है कि सर इधर कोई आइडेंटिटी लग रही क्या, तो अगर आपने आइडेंटिटी ठीक से याद की है, जी हाँ आपने, आपसे ही बात हो रही है, तो आप देखिए इसका बेस और इसका बेस बिल्कुल सेम है, बस ये डिवाइड में लिखे हुए हैं। अरे सर इसकी तो डिवाइड वाली आइडेंटिटी भी एग्जिस्ट करती है, हाँ करती है, कैसी, लिख देते हैं ए की पावर एम अपॉन ए की power n is equal to a की पावर एम माइनस एन। ये वाली आइडेंटिटी जब ये सेम बेस में हो और डिवाइड में लिखा हो तो पावर हमारी क्या होंगी, सब्ट्रैक्ट होंगी, माइनस होंगी। अरे सर अब तो ये बहुत सिंपल लग रहा है, देखिए तो बेस हमारा है इलेवन, ये लिख दिया इलेवन, और m की वैल्यू है वन अपॉन टू, एन की वैल्यू है वन अपॉन फोर, ठीक है। अब ये हम लिखेंगे इलेवन और यहाँ देखिए टू और फोर का एलसीएम जब आप लेंगे तो आपके पास आएगा फोर, यानी हमें क्या करना है, एलसीएम फोर आ गया है तो इस वाले डिनोमिनेटर को फोर बनाना है, ये तो फोर है ही, तो इसको फोर बनाने के लिए आप क्या करेंगे, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कराएंगे और minus one upon four as it is लिखा रहने देंगे। तो इधर देखिए इसको आप लिखेंगे इलेवन, इसको लिखेंगे two upon four minus one upon four, और एलसीएम इनके सेम है तो इलेवन की पावर फोर और टू में से वन माइनस करेंगे तो आएगा वन। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, इस वाले क्वेश्चन का भी आंसर बड़े ही इजीली हमारे पास आ गया है। अब हम अपने क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। तो इसमें हमें क्या करने को बोला जा रहा है, इसमें देखिए करने को कुछ भी नहीं है, बस पूरा खेल आइडेंटिटी का है। आइडेंटिटी आपको अगर पकड़ में आ रही है कि सर यहाँ मैं ये आइडेंटिटी यूज़ कर दूं ऐसे आंसर आ जाएगा, यहाँ मैं ये आइडेंटिटी यूज़ कर दूं तो आंसर आ जाएगा, तो आप इस एक्सरसाइज को कभी भी सॉल्व कर सकते हैं बड़े ही प्यार से। तो देखिए यहाँ आपके पास लिखा है
सेवन जो बेस है उसका एक्सपोनेंट वन अपॉन टू है, फिर मल्टीप्लाई लगा हुआ है, फिर जो एट है इसका एक्सपोनेंट वन अपॉन टू है।
तो यहाँ देखिए सर मल्टीप्लाई में है, बिल्कुल है सर, इनके बेस सेम नहीं है, हाँ बेस सेम नहीं है तो हम जो सोच रहे हैं वो तो आइडेंटिटी लगा नहीं सकते। लेकिन सर मुझे एक चीज़ दिख रही है, क्या? अरे सर इनकी पावर तो सेम है, इनकी एक्सपोनेंट तो मुझे सेम दिख रही है, क्या ऐसी कोई आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है? तो हाँ बिल्कुल करती है। कौन सी? देखिए लिखते हैं आपके सामने, ए की पावर एम मल्टीप्लाई बी की power m is equal to A multiply B की होल पावर एम। तो यहाँ कर लीजिए क्या, ए की वैल्यू सेवन, बी की वैल्यू एट और एम की वैल्यू वन अपॉइंट टू। क्लियर है सर? बहुत अच्छे से आ गया, बिल्कुल आ गया। तो देखिए लिखेंगे सेवन ए की जगह, बी की जगह एट और एम की प्लेस पे वन अपॉन टू। तो सेवन एट जा कितना होता है सर? सेवन एट जा तो होता है फिफ्टी सिक्स और उसकी होल पावर कितनी है? वन अपॉन टू है। अब इसके साथ और कुछ कर सकते हैं आप? नहीं सर, प्राइम फैक्टराइजेशन इसके हम कर नहीं सकते हैं, कर तो लेंगे पर इससे कोई ज़्यादा बेनिफिट होगा नहीं, तो हम इसके आंसर को यहीं छोड़ देंगे और ये हमारा क्या हो जाएगा, इस वाले पार्ट का आंसर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ हमने एक्सरसाइज 1.5 को कंप्लीट कर लिया है और इसी के साथ हमने अपने chapter number 1 number system को भी कंप्लीट कर लिया है। क्वेश्चन के सॉल्यूशन को नोट कर लीजिए।